So hello guys, welcome back to the new brand new video of Farming Simulator 23। So guys, ये रहा अपना विला जिसमें अपने रहते हैं और ये रहा कुछ आज का मौसम और वेदर। तो गाइस सबसे पहले चलते हैं और अपने फार्म में हैंस को डाल देते हैं, और क्योंकि हैंस की मतलब जो पॉपुलेशन है कम हो गई है, तो सबसे पहले फटाक से चलते हैं और हैंस को इसमें करते हैं। बहुत सारे हैंस को रखते हैं, रोस्टर को रखेंगे अपने, क्योंकि रोस्टर बहुत ही तगड़े होते हैं और इनकी फ्लेश बहुत अच्छी होती है। मतलब मैंने सुना है कि देसी जो होते हैं वो तगड़े होते हैं। तो मैंने रोस्टर डाल दिया और गाइज आ गया मैं सीधे गराज पे। गराज से ये देनी है अपने को डिलीवरी। मैंने लगा दिया मैप पे और चलते हैं अपने डिलीवरी देने फटाक से। गाइज डिलीवरी में मुझे ट्रैक्टर और ये मोवर दोनों को डिलीवर करना है और यहाँ से डेस्टिनेशन बहुत दूर है और रात भी हो चुका है गाइज, तो थोड़ा ख़तरा भी है क्योंकि मतलब रास्ता गुम होने का भी डर है यहाँ से, क्योंकि चारों तरफ फार्मलैंड है। तो मैंने मैप तो कर दिया है वैसे। अभी फ़िलहाल में ही एक हादसा हुआ है जिसमें एक ट्रैक्टर वाले का रास्ता गुम गया है और वो पता नहीं किधर चला गया, तो इसलिए मैं लाइटें ऑन करके दिखा देता हूँ एक बार। ये चेकअप होता है, जैसे कि मोवर जाना है तो एक बार चेकअप कर लेते हैं अपने जो सामने गार्डन एरिया लगा हुआ है उस पर, क्योंकि मोवर प्रॉपरली वर्क कर रहा है, क्योंकि वहाँ पे जा कर के फिर कस्टमर ऐसे करे कि नहीं काम कर रहा है तो दिक्कत होती है गाइस। तो फटाक से अपने मोवर चेक करते हैं और चेक करके लेके निकलते हैं रात को, सुबह तक डिलीवरी देके अपने वापस आना है। और आशा करते हैं कि कोई एक्सीडेंट ना हो और अपने सेफली पहुंच जाएं। तो चेकअप पूरा कंप्लीट हो गया गाइस। अब नेक्स्ट है कि चलते हैं अपने फटाक से और रास्ते की तरफ चलते हैं गाइस। तो ये कुछ रास्ता अटपटा सा है, मुझे डर ही लग रहा है। और गाइस ये क्या, ओ my God, मैं फंस गया हूँ और काफ़ी बुरे तरह से मैं मतलब कि खाई से गिरते गिरते बचा गाइस। फटाक से मैं करता हूँ गाड़ी यहीं पे उतरता हूँ और मैं जा रहा हूँ घर, क्योंकि मुझे बहुत डर लग रहा है, कोई नहीं है आसपास। तो मैं ये फेंस पे पार करने की कोशिश भी कर रहा हूँ लेकिन नहीं हो पा रहा गाइस। तो मैं फटाक से जाता हूँ और अपने घर पे, और कल सुबह आके देखूँगा एक्चुअली हुआ क्या है गाइस। तो मैं आ गया घर पे अपने फटाक से अपना ट्रैक्टर लेकर के खेत से, क्योंकि मुझे बहुत डर लग रहा है। लिटरली मेरा पैर कांप गया था वहाँ पे गाइस। हुआ क्या था ये मैं कल सुबह जाके देखूँगा। जिस बात का मुझे डर था वही हुआ और मैं बहुत डरा हुआ हूँ अभी, ऑब्वियस सी बात है। और मतलब क्या ही बताऊँ, अभी मेरी कोई फीलिंग्स अभी मतलब बहुत डर लग रहा है मुझे। चलता हूँ अभी मैं, नींद आए या ना आए, भगवान का शुक्र है कि बच गया मैं। अभी सोता हूँ और नेक्स्ट डे पे मिलता हूँ।
तो गाइस सुबह हो गई है और मैं गाड़ी लेके चलता हूँ सबसे पहले तो एक्सीडेंट प्लेस पे और देखता हूँ कि हुआ क्या था। तो गाइस मुझे मतलब समझ ही नहीं आया और जैसे ही मैं मैप को फॉलो करते हुए जा रहा था और अचानक से मेरे सामने नदी आई और नदी में मैं गिरते गिरते बचा। तो यही वो जगह थी गाइस, मतलब कि ये जो गूगल मैप था ये शॉर्टेस्ट रूट दिखाने के चक्कर में ब्रिज के पास ना ले जा कर के मुझे डायरेक्ट यहाँ रिवर के तरफ से ले जाने का कोशिश कर रहा था, जिसमें बहुत ही खतरा था गाइस। यहाँ से मैं बिल्कुल गिरने वाला था क्योंकि मैं अपने फुल स्पीड में जा रहा था, शुक्र है भगवान का। जबकि गाइस गूगल मैप को वो सामने वाली ब्रिज दिखानी चाहिए थी क्योंकि उस ब्रिज को क्रॉस करके मुझे जाना था गाइस। तो मतलब कि क्या ही बोलूँ मैं, अचानक से जब मुझे दिखा ये सिनेरियो तो मेरा पैर बिल्कुल कांप उठा, मुझे गूजबम्स आ रहे हैं अभी भी वो सिनेरियो जब याद आ रहा है गाइस तो, तो बहुत ही खतरनाक सिनेरियो था। और इस नदी में बहुत सारे मगरमच्छ भी होते हैं जो रात को किनारे पे सोते हैं और कुछ भी हो सकता था गाइस, मेरी जान जा सकती थी अभी, तो भगवान का शुक्र है। तो सबसे पहले मैं रास्ता देख के आता हूँ कि कैसे रास्ता है और मुझे किधर जाना है, और उसके बाद अब मैं खुद नहीं आऊँगा, मैं वहाँ जाके और करूँगा। गाइस ये देखो कितना ख़तरनाक नदी है ये, मतलब इसमें कितने शार्क्स और वेल्स भी हो सकते हैं और मगरमच्छ तो खैर होंगे ही, होते ही हैं। मैंने अक्सर यहाँ पे सुना है कि बहुत सारी घटनाएं हुई हैं वो मगरमच्छ से रिलेटेड हैं। और आगे से मुझे राइट जाना है और राइट जाके सबसे पहले मैं चेक कर लूँ एक बार कि राइट जाना है या लेफ़्ट जाना है। नहीं, मुझे राइट ही जाना है, मैं सही था। तो मैं राइट जाके और फटाक से करता हूँ अपना वो ऑफिस का काम और वहाँ से डॉक्यूमेंट कर दूँगा और मैं बोल दूँगा कि आपकी गाड़ी वहाँ पड़ी है, आप बुला लें, और ये अपना मैं लेके आ जाऊँगा उधर से ड्राइवर। तो गाइस अभी आज से अपने इस चैनल पे मस्त सी story type video farming simulator की आई है, तो कैसी लगी वीडियो बताना ज़रूर, और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में धमाकेदार वीडियो में। और अपने खेती भी बहुत खतरनाक करने वाले हैं, तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कर देना।